Hello everyone, BAC Second Year के पिछले वीडियो में हमने Types of Eggs यानि की अंडे के प्रकारों के बारे में पढ़ा था इस वीडियो में हम बात करेंगे Process of Fertilization यानि की निशेचन की प्रकरिया किस प्रकार से होती है इसके बारे में हम पढ़ेंगे तो बात करते हैं Fertilization क्या है? The fusion of haploid male gamet and haploid female gamet to form a diploid gyot is called Fertilization तो जब अगुनित परकार के जो male gamet यानि की नर यूगमक जो होते हैं जिने हम शुक्रानू कहते हैं and haploid female gamet यानि की ऐसे अगुनित मादा यूगमक जिने अन्डानू कहते हैं जब यह deployed प्रकार का जाइगोट यानि द्वी गुनित जाइगोट का निर्मान करता है तो इसे fertilization कहते हैं तो यानि कि इसमें fertilization process के अंदर male gamet यानि sperm तथा ovum का fusion होता है यानि इनमें आपस में संगलन होता है और इसके द्वी गुनित जाइगोट का निर्मान होता है तो इस प्रकरिया को हम fertilization या निशेचन की करिया कहते हैं According to place and nature of fluid media following two kinds of fertilization have been reported तो इस्थान तथा उसका जो nature है यानि प्रकरती जो है उसके fluid media यानि तरल माध्यम की उसके आधार पर जो है वो दो प्रकार के fertilization या निशेचन की करियाएं होती है एक होता है external fertilization यानि बाहिय निशेचन और दूसरा होता है internal fertilization या आंतरिक निशेचन तो दो प्रकार से निशेचन की करियाएं होती है जीवों के अंदर तो सबसे पहले आता है external fertilization क्या है भाहिय निशेचन इस type of fertilization occur in liquid medium outside the bodies of parent animal यानि कि इस परकार का जो निशेचन है वो होता है किसी तरल माध्यम के अंदर और यह है जो parent animal होते हैं यानि पैत्रक जन्तु यानि नर तथा माधा दोनों के ही सरीर से बाहर की और किसी तरल माध्यम में यह निशेचन होता है तो अधिकांस जो है जलिय जन्तु के अंदर यानि aquatic animals जो होते हैं उन में इस परकार का external निशेचन यानि fertilization पाये जाता है तो अधिकांस मचलियों के अंदर amphibia में तथा जो aquatic invertebrate यानि जल में रहने वाले और कशिरू की जन्तु होते हैं इन सभी में इस परकार का बाहिय निशेचन पाये जाता है दूसरा आता है internal fertilization आंत्रिंग निशेचन इस टाइप ओफ़टिलाइजेशन अकर इन लोवर पार्ट ऑफ ओविड़क्ट यानि के इस परकार का जो निशेचन है वो मादा के सरीर के अंदर जो ओविड़क्ट होती है अंडवाहिनी उसके निचले भाग के अंदर हो सकता है जैसे कि यूरोडेला के अंदर होता है इन अपर पोर्शन ऑफ ओविड़क्ट यानि अंडवाहिनी के उपरी भाग में भी हो सकता है जैसे सेलामेंडर्स में होता है रेप्टाइल बर्ट तता मेमल्स के अंदर होता है यानि कि ओवेरी के उपरी भाग में निशेचन की क्रिया होती है और इन ओवेरियन फॉलिकल इन-VV-Paris-Fashes, यानि जो इनके Ovarian Follicles यानि पुतक जो होते हैं, अंड़ा से ही पुतक उनके अंदर अयदी होता है जैसे की जो VV-Paris P Michaels होती है जो जरायूज मुचलियां होती है उनके अंदर और ενtherian mammals और इस परकार से इनके अंदर mammals में यानि इस्तंदारी जिओं के अंदर भी इस परकार के निशेचन देखनے को मिलते हैं अब बात करते हैं site of fertilization यानि निशेचन के इस्तान की तो mammals के अंदर fertilization takes place mostly in ampullary scrutiny junction of oviduct या इसे कहते हैंドfalokine tube यानि इस्तंदारी जिवों के अंदर जो निशेचन की करिया होती है वो अधिकांस एमपुला दता इस्तमस के जंक्षन यानि जुडाव के इस्तान पर पाया जाता है जो कि इनमें ओवी डक्ट का होता है यानि कि फैलोपियन ट्यूब के इस्तमीक और एमपुलरी जंक्षन पर ये निशेचन की करिया होती है मोमेंट ऑफ इस्परम यानि कि जो सुक्राणों होते हैं वो किस प्रकार से गति करते हैं यूटरूस के अंदर यानि प्रात्मिक रूप से जो यूटरूस यानि संकुचन जो होते हैं वो स्परम की गति को बढ़ाते हैं यानि वो स्परम को आगे बढ़ने में साहता करते हैं बट लेटर ओन दे मूब आई देर ओन मोबिलिटी और बाद में ये जो स्परम या शुक्रणों होते हैं ये स्वयम जो है अपनी गति सीलता पर दर्सित करते हैं जो कि पूँच की साहता से स्परम आगे की और तैरते हैं स्परम स्विम इन फ्लूइड मेडियम एड़ रेट ओफ 1.5 to 3 mm पर मिनट तो स्परम जो होते हैं वो किसी तरल मादियम के अंदर जो है वो तैरते हैं जो की 1.5 से 3 mm पर मिनट के हिसाब से ये आगे बढ़ते हैं और अपनी आगे की साइट पर पहुंचते हैं तो वेजाइनल एपिथीलियम यानी की योनी के अंदर पाए जाने वाली जो एपिथीलियम होती है और उसके अंदर जो ल्योकोसाइड होते हैं ये अनेक million sperms को ये जो है वो खा जाते हैं यानी ये उन्हें नश्ट कर देते हैं अब बात करते हैं arrival of secondary oocyte जो द्वित्यक उत्तक होता है वो किस प्रकार से पहुंचता है आगे फैलोपिन ट्यूब में इन human beings यानि मानों के अंदर secondary oocyte is released from mature graphene follicle of an ovary यानि कि मानों के अंदर जो द्वित्यक oocyte होता है यह mature graphene जो फॉलिकल होते हैं या पुटक जो होते हैं जो की ovary यानि अंडाशे के अंदर पाए जाते हैं उसके द्वारा यह release या इन्हें स्वतंतर किया जाता है और इस क्रिया को हम ovulation कहते हैं या अंडोज सर्गी से कह सकत हैं दा ऊसाइट इस डाइण दो इसे डरा यह रिसी किया जाता है पास में ही वॉपस्तित फैलोबेंट जो फनटार यह कीप होता है उसके द्वारा इसे रिसीव किया जाता हैं एन शेंट इंट्रीं पैलोबें नल्का के अंदर बेजा जाता है Śुल्त गोflies और इनके अंदर जो फिंब्री होती है उसके द्वारा और उसके अंदर जो सीलिया होते हैं पक्षमाब इनकी गतियों के द्वारा इन्हें जो है वो फैलोपियन ट्यूब के अंदर धकेला जाता है तो जो द्वित्यक ऊसाइट होता है ये निशेचित किया जा सकता है केवल 24 घंटे तक जब ये ओविरी से रिलीज हो जाता है यानि अंडा से से निकलने के बाद 24 घंटे तक इन में फर्टिलाइज होने की समता रहती है यानि ये निशेचित हो सकते हैं और इस समय के दौरान यदि स्पंप यहां तक पहुंचता है तो वह स्पंप इसे निशेचित कर सकते हैं यानि जो द्वित्यक ऊसाइट होता है जब ये है फैलोपिंट ट्यूब में आ जाता है तो ये है अनेक स्पंप के द्वारा घिरा रहता है यानि शुक्रान जो है इसके चारों और एकतरित हो जाते हैं बट अनली वन स्पंप सक्सीड इन फर्टिलाइजिंग दा उसाइट लेकिन इन सभी स्पंप या शुक्रानों में से केवल एक सुक्रानों ऐसा होता है जो इसे निशेचित करने में सक्सम होता है तो एक स्पंप ही उस साइट को निशेचित कर सकता है Since the second meiotic division is in progress अब इसके अंदर जो अंडणों होते हैं secondary उसाइट उनके अंदर जो second दूसरा जो अर्द सुत्री विभाजन होता है वो उसमें progress में होता है यानि चल रहा होता है यानि वो उसमें रुकावा रहता है So the sperm enters the secondary उसाइट और इसके साथ में ही जो है वो जब sperm इसके अंदर एंटर करता है secondary उसाइट के अंदर तो जो second meiotic division होता है वो शुरू हो जाता है Second meiotic division is completed by the entry of the sperm into the secondary उसाइट तो जो दूसरा अर्द सुत्री विभाजन होता है अंडानू के अंदर वह complete होता है जैसे ही sperm इनके अंदर एंटर करता है यानि शुक्रानू के निशेचन होने के बाद इन में दुट्यक अर्द सुत्री विभाजन होता है After this, secondary उसाइट is called ovum अब जैसे ही इसके अंदर दूसरा meiotic division जब हो जाता है यानि अर्द सुत्री विभाजन complete हो जाता है तो इसे ovum या अंडानू कहा जाता है Next जो इसमें step आता है वो है capacitation of sperm यानि शुक्रानू का योग्यता अर्जन यानि की निशेचित करने के लिए शुक्रानू में योग्यता किस प्रकार से आती है The sperms in females genital tract are made capable of fertilizing the eggs तो जो sperm होते हैं यानि शुक्रानू जो होते हैं ये female के genital tract यानि की जो नलिका होती है जनन नलिका उसके अंदर मादा की जनन नलिका के अंदर ही ये शक्षम होते हैं किसी एग को fertilize करने के लिए यानि योग्यता जो है इनमें female genital tract में जाने के बाद में ही आती है By secretions of the female genital tract क्योंकि जो मादा के अंदर जनन वाही नहीं होती है उनके कुछ इस्तरा होते हैं जो इन sperms को योग्य बनाते हैं निशेचन करने के लिए These secretions of female genital tract remove coating substances deposited on the surface of sperm particularly those on acrosome तो ये जो secretions होते हैं जो की मादा जनन नलिखा के द्वारा इस्तरावित होते हैं ये extra जो substance या पदार्थ जम्य हुए होते हैं शुक्राणों के उपर उन्हें ये हटाता है और विशेश तोर पर उन substances को हटाता है जो इसके शुक्राणों के अगर भाग यानि एक्रोसोम के उपर लगे होते हैं तो ये सभी secretion जो है वो extra substance या पदार्थ जो लगे होते हैं शुक्राणों के उपर उन्हें सब को हटाने का कारिये ये इस्तराव करते हैं Thus the receptor site on the acrosome are exposed and sperm become active and penetrate the egg और इस प्रकार से जो ग्राही स्थल होता है जो की acrosome के उपर होता है यानि शुक्राणों के अगर भाग पर वह exposed हो जाता है यानि खुल जाता है आगे से अनावरित हो जाता है and become और यह जो sperm होता है वह active हो जाता है यानि शक्री होता है और अंडाणों को penetrate यानि अंडाणों के भेदन के लिए यह पूर्ण तया सक्षम हो जाता है This phenomenon of sperm activation in mammals is known as capacitation और यह जो अवधारना है sperm के activation यानि शक्राणों के शक्रियन की mammals के अंदर इस प्रक्रिया को capacitation यानि योग्यता अर्जन कहा जाता है It takes about 5 to 6 hours for capacitation और योग्यता अर्जन की जो क्रिया है वो लगबग 5 से 6 गंटे जो है इसमें समय लगता है शुक्राणों को The secretions of seminal vesicles जो seminal vesicles होते हैं उसके जो इस्तराव होते है प्रोस्टेट ग्लैंड के इस्तराव और बल्बो यूरिथरल ग्लैंड यानि जिने काउपर ग्रंथिया कहते हैं इन सीमन contain nutrients which activate the sperm तो जो नर के अंदर पाई जाने वाले seminal vesicles होती है प्रोस्टेट ग्रंथी और बल्बो यूरिथरल ग्रंथी यानि काउपर ग्रंथिया जो होती है ये वीर्यक के अंदर उपस्तित जो nutrients होते हैं ये सभी sperm को यानि शुक्राणों को एक्टिवेट या सक्रि acidity in vagina तो ये जो secretions होते हैं इन ग्रंथियों के द्वारा यानि ये जो ग्रंथिया है नर के अंदर ये जो ग्रंथिया इस्तराव करती है ये secretions जो होती है neutralize करते हैं यानि उदासीनी खरण की क्रिया करते हैं acidity in vagina यानि योनी के अंदर उपस्तित अमलेता जो होती है उसे उ कि द्वारा जो इस्तराव किये जाते हैं वो साहिग होते हैं alkaline medium makes the sperm more active और जो सारी माधियम होता है इनके अंदर तो सारी माधियम जो है वो शुक्राणू को और अधिक active बनाता है तो इस प्रकार से शुक्राणू जो है वो शक्री हो जाते हैं यानि active form में आ जाते हैं थेंक्यू सो मच इसके बाद का next जो process है वो हम अगले वीडियो के अंदर पढ़ेंगे